नमस्कार दर्शकों, मैं Jitender Gupta, आप देख रहे हैं Star City News. मैं इस वक्त मौजूद हूं ओखला विधानसभा में। हमारे साथ Vinay Chaudhary जी, पूर्वी दिल्ली लोकसभा आप यूथ विंग के सचिव हैं, इस वक्त मौजूद हैं हमारे साथ। विनय जी, आपका स्वागत है सर। मेरा आपसे पहला सवाल है, क्या इस समय जो चल रहा है मुफ्त वैक्सीनेशन को लेके आपने जो ड्राइव चलाई हुई है सर, क्या आप अपने लोगों को जागरूक कर रहे हैं, क्या आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले तो आपका धन्यवाद कि आप आए और मेरा इंटरव्यू लेने के लिए आए हैं आप, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम चल रहा है, तो ये वैक्सीनेशन प्रोग्राम हर जगह इसलिए चला रहे हैं हम क्योंकि लोग जो रह गए हैं जिनको वैक्सीन नहीं लगी है वो अपनी वैक्सीनेशन करा सकते हैं।
जी बिल्कुल। हम्म, ओके।
दूसरा, हमारे विधायक जी का सख्त निर्देश है कि उन्होंने बोला है कि कोई आपके गली मोहल्ले में कोई रह ना जाए जिसको वैक्सीन ना लगी हो, तो उसके लिए ही हम अपने प्रयास कर रहे हैं।
ना राइट सर।
विधायक जी के ऑर्डर का हम पालन कर रहे हैं कि जिस जैसे हो, किसी के हो, घर से निकाल के लाना हो, उनको बताना हो कि हाँ हाँ आप आइए और अपना अपने आप को वैक्सीनेट कराइए।
जी जी। ओके।
तो उसी संदर्भ में हम आगे काम कर रहे हैं, चाहे वो कोई भी काम हो, तो हम उसमें आगे बढ़ते चले जा रहे हैं जिसके लोगों को सहूलतें हों, उनको दूर दूर ना जाना पड़े, तो आसपास ही हम कोशिश कर रहे हैं कि वो हो जाए।
ओके। बिल्कुल बिल्कुल सर।
और वैसे भी अगर यहाँ मेरे यहाँ जो लगा हुआ है, मेरे अपने हॉस्पिटल में, संजीवनी हॉस्पिटल है मेरा, तो इसमें लगाने का एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जो भी लोग आते हैं, जो मरीज़, तो वो पूछते हैं कि हाँ लग आपके यहाँ वैक्सीन लग रही है।
ओके ओके ओके। हम्म हम्म,
तो पहले से लोग पूछ रहे थे हमसे कि आप क्यों नहीं एक सेंटर बना रहे हैं यहाँ जिससे लोगों को वैक्सीनेट किया जा सके। तो ये समस्या है, मैंने विधायक जी से इस बारे में जिक्र किया कि विधायक जी आप ऐसा कुछ करिए कि वहाँ पे लगे, तो उन्होंने बोला कि मैं एक्चुअली करता हूँ, तो उनके प्रयास से ही आज यहाँ पे वैक्सीनेशन ड्राइव चल रहा है।
राइट। ओके। अच्छा विनय जी, जैसे कि मिस्ड कॉल जो भी मुहिम चल रही है सदस्य अभियान को लेके, कितने लोगों को आपने अब तक जोड़ा है और क्या आप इस क्षेत्र में क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, पिछले हफ्ते पार्टी ऑफिस आईटीओ पे एक मीटिंग हुई थी, बड़ी बड़ी जनसभा थी वो हम सब कार्यकर्ताओं के लिए। मनीष जी ने उसको हमें वहाँ बताया था कि आपको वहाँ पे अपने जहाँ आप रहते हैं, अपने एरिए में, अपने विधानसभा में, तो वहाँ पे आपको लोगों को सदस्य बनाना है आम आदमी पार्टी, चाहे उसकी वोट हो या ना हो।
जी जी। यस सर। हम्म। बिल्कुल। यस सर।
तो हम उसी संदर्भ में, उसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पार्टी के के साथ जोड़ सकें और आगे भी निरंतर हम ये कार्य करते रहेंगे।
जी।
हम पहले एक बैठ एक बूथ बना के वहाँ पे बैठे हैं कि वहाँ से हम बना रहे हैं, फिर हम डोर टू डोर भी कर रहे हैं।
यस सर। हाँ जी। कंपेनिंग, ओके।
तो डोर टू डोर से करने से क्या कि हम लोगों से सीधे जुड़ रहे हैं, तो हम उसके साथ साथ इन कामों को एक साथ लेके चल रहे हैं जिससे लोग हमारी पार्टी से जुड़ें और अरविंद केजरीवाल जी के साथ साथ के साथ हाथ से हाथ मिला के साथ चल सकें।
बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल।
और इसी संदर्भ में हमारे जो विधायक जी हैं उनका कहना ये है कि जितने से जितने आप लोगों के संपर्क में आएंगे उससे लोगों में आत्मविश्वास बढ़ेगा, वो अपनी समस्याएं भी बताएंगे उसके साथ साथ और आपके साथ जुड़ेंगे भी।
यस सर। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। तो इस बार क्या लगता है सर, 2022 चुनाव एमसीडी के हैं, पब्लिक का क्या रुझान है इस बार का?
देखिए, पब्लिक का रुझान इस वक्त सिर्फ यही है कि एक ईमानदार पार्टी जो राज्य में काम कर रही है वो एमसीडी में भी आके काम करे, क्योंकि एमसीडी एक भ्रष्ट डिपार्टमेंट है जिसमें भ्रष्टाचार के अलावा कुछ नहीं होता है।
बिल्कुल सर। Yes sir.
पिछले पंद्रह साल से यहाँ बीजेपी राज कर रही है।
हम्म।
बीजेपी, आप देख सकते हैं इनके स्कूलों का क्या हाल है, इनके मेडिकल सेंटर्स का क्या हाल है, आप रोड का हाल देख लीजिए, आप जहाँ पे कूड़ा इकट्ठा होता है वहाँ देख लीजिए, आप गली मोहल्ले देख लीजिए, कोई भी सफाई नहीं होती।
बिल्कुल सर। हम्म।
पर्टी पर्टिकुलर जो यहाँ के पार्षद हैं वो कहीं के भी, यहाँ के पार्षदों के लिए मैं स्पेशल कहना चाहता हूँ कि वो सिर्फ एक पर्टिकुलर एक जगह पे काम कर रहे हैं, जबकि वो पार्षद पूरे एरिया के हैं, पूरे वार्ड के हैं।
हम्म। जगह पे काम करें, ओके। बिल्कुल है सर।
उसी संदर्भ में हमारे विधायक जी उससे उलट हैं, वो कहीं से भी पूरे भारत से, दिल्ली क्या पूरे भारत से भी कोई आ जाए उसको भी काम के लिए मना नहीं करते, वो सबका काम करते हैं।
हम्म। हम्म। ओके।
उसी के अनुसार यहाँ काम होने चाहिए, बट ये पार्षद नहीं करते।
बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि ये बीजेपी के पार्षद हैं।
क्या नाम है सर?
ये पार्षद हैं मनीष, मनीष नहीं, उनकी वाइफ हैं, उनकी धर्मपत्नी है नीतू।
ओके, साढ़े चार वर्ष। ओके, उनकी धर्मपत्नी है। तो साढ़े चार सालों में कुछ नहीं काम किए सर?
सर साढ़े चार साल में, सर साढ़े चार साल क्या, वो पिछले दो बार से हैं तो साढ़े नौ साल के ही उन्होंने कुछ भी काम नहीं किया।
हम्म। ओके ओके।
अपने से भी ज़्यादा बहुत कुछ होता है काम करने के लिए, बट उन्होंने ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे लोगों में आत्मविश्वास आए, साफ सफाई को देख के आत्मविश्वास आए, अपने कामों को देख के आत्मविश्वास।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल सर।
कुछ नहीं है, सिर्फ के सिर्फ आज दिल्ली में जो माहौल बना हुआ है कि 200 की 272 की बहत्तर सीट में से हम 250 सीटें इस वक्त आम आदमी पार्टी जीत रही है और वो सत्ता में, एमसीडी की सत्ता में आ रही है।
इस बार निश्चित। ओके। तो आप क्या इस चुनाव के दौर में रहेंगे विनय जी, अगर आपको पार्टी इस चुनाव में उतारती है वार्ड एक सौ एक से, कैसा रहेगा?
देखिए, पार्टी का निर्णय जो भी होगा हम उसके साथ खड़े हैं, हम उसके साथ में लगे रहेंगे और जितना भी हमसे बन सकेगा अपनी पूरी जान लगा के हम काम करेंगे, क्योंकि हमें पार्टी के साथ साथ अरविंद केजरीवाल जी के जो काम है उनको भी गिनाना है।
हम्म। यस सर। जी बिल्कुल। हाँ। ओके।
दूसरा, हमारे जो जो लोकल लेवल लोकल लेवल की पहचान हमारे एमएलए से होती है, तो जो हमारे विधायक जी हैं श्री अमानतुल्लाह खान जी, मैं उनकी कार्यशैली और उनके काम करने का तरीका को मैं ये बताना चाहता हूँ कि वो पूरी दिल्ली में एक इकलौते ऐसे विधायक हैं जिन्होंने
एमएलए से, राइट सर। हम्म। हम्म।
अपनी, अपने को ना देखते हुए रात को तीन तीन बजे तक लोगों की सेवा में, हॉस्पिटल्स में, अपोलो में, एस्कॉर्ट में, किसी भी सरकारी हॉस्पिटल में जाके लोगों की समस्याओं को सुनते हैं, लोगों की समस्या का हल करते हैं।
जी सर। ओके।
मतलब कहीं भी, चाहे पुलिस स्टेशन जाना हो, कहीं भी कोई प्रॉब्लम हो गई हो, कहीं कोई लड़ाई हो गई हो, तो विधायक जी जाते हैं। और इवन जैसे रात में रोड बनती है या किसी को भी कभी भी एक कार्य हो रहा है, विकास कार्य हो रहा है, तो रात को किसी भी टाइम वो इंस्पेक्शन करते हैं, बारह बजे के बाद ही करते हैं वो।
हम्म हम्म, जी बिल्कुल।
उनमें सबसे बड़ी क्वालिटी है, क्योंकि वो देखते हैं कि ठेकेदार क्या काम कर रहा है, क्या वो सामान लगा रहा है, कैसा उसका सामान है, कैसे वो काम कर रहा है, तो वो उनमें सबसे बड़ी क्वालिटी है।
ओके ओके। हम्म
और वो मैं तो ये कहता हूँ कि अभी वो दूसरी बार एम एल ए हैं, वो हर बार यहीं से एम एल ए रहे, ऊपर वाले से दुआ करता हूँ वही एम एल ए रहें और उनके अलावा यहाँ कोई एम एल ए नहीं रहना चाहिए।
सर क्या क्या काया पलट किए विधायक साहब ने अपने ओखला विधानसभा में सर?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे विधायक जी ने मेडिकल पर, मतलब हॉस्पिटल में, स्कूलों में जो हमारी राज्य सरकार, हमारे केजरीवाल जी जो कर रहे हैं, सबका सहयोग है। लेकिन जो लोगों की मूलभूत सुविधाएं होती हैं, जैसे साफ़ सफाई भी इवन हमारी पार्टी करा रही है, वो नहीं करा रहे।
Yes sir.
रोड बनवाना हो गया, सोसाइटी में गेट लगवाने हो गए और कैमरे हो गए, सुविधाएं हो गई, किसी के कार्ड हैं, किसी के राशन कार्ड बनने हैं, किसी के पहचान पत्र बनने हैं, किसी का लेबर कार्ड बनना है, किसी की कोई भी, मतलब किसी भी तरह की कोई भी समस्या है तो विधायक जी के यहाँ कोई भी खाली हाथ नहीं आता है।
हम्म यस सर।
इवन वो वक्फ बोर्ड के चेयरमैन अभी, और वहाँ से इतनी सहायता करते हैं लोगों की, ये मेरी आंखों देखी बात है।
बिल्कुल।
वो ये नहीं कि मैं बोलूँ कि किसी के कहने पे बोलूँ, मैं खुद देखता हूँ, खुद मैंने महसूस किया है कि हाँ, वो इस तरीके के कार्य बहुत करते हैं कि लोगों की मदद करते हैं, उनके साथ मतलब उनके हाथ से हाथ मिला के चलते हैं। वो कहते हैं कि मेरे लिए कोई भी, मेरा कोई भी गरीब आदमी भूखा ना रहे, कोई भी आदमी परेशान ना रहे, तो उसी के साथ वो काम कर रहे हैं।
बिल्कुल।
और मैं अपने विधायक जी से एक विनम्र निवेदन करना चाहता हूँ कि वो इसी तरीके से निरंतर कार्य करते रहें, तो जनता उनको और अधिक प्यार देगी।
जी जी जी। ओके सर। अच्छा, और कुछ एक छोटा सा संदेश आप कुछ देना चाहेंगे सर आप?
मेरा संदेशा सिर्फ इसलिए है कि जो भी लोग हैं, जो भी यहाँ काम करने वाले लोग, हम सब कार्य करते हैं, सब एकजुट होकर काम करें, सबको सम्मान, सबको सभी तरीके का समान सम्मान मिले और वो अपने कार्य को निरंतर उसी संदर्भ में आगे चलाते रहें जिसमें श्री अरविंद केजरीवाल और हमारे श्री, हमारे विधायक श्री अमानतुल्लाह खान जी जिस संदर्भ में चला रहे हैं कि सबका साथ और सबका विकास, सबका विश्वास, ये ये जो है बीजेपी की लाइन है, लेकिन हम इससे अलग हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि सबका विकास हो।
बिल्कुल सर। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल राइट सर।
और विकास इसलिए ज़रूरी है कि जब तक आप अपने आप को पॉजिटिव नहीं रखेंगे तो आप कोई भी काम पॉजिटिवली आगे कर ही नहीं सकते।
बिल्कुल, धन्यवाद सर, आपने हमें समय दिया Star City News को। तो यह हमारी सीधी बात Vinay Chaudhary जी से स्टार सिटी के साथ मैं Jitender Gupta.